Good evening guys, myself Ankita. So आप लोग तो को अगर मतलब आप लोग अगर ये मेरा पहला वीडियो देख रहे हैं तो फिर आपको आइडिया नहीं होगा कि मैं यूजुअली सारे बुक्स के बारे में वीडियो बनाती हूँ। तो पहले भी मैंने बहुत सारे बुक्स के बारे में वीडियो बनाए हैं, like I made videos on science books and astronomy books, और स्टीफन हॉकिंग के तो बहुत सारे बुक्स के ऊपर मैंने वीडियो बनाई है ऑलरेडी। तो मैंने सोचा कि इस बार थोड़ा कुछ अलग करते हैं, अलग कोई अलग दूसरे बुक के बारे में बोलते हैं। एक बार मैंने जो बुक बना के ऊपर वीडियो बनाया था वो था हेलन केलर के ऊपर। तो मैं ऐसा नहीं कि बस साइंस बुक्स ही पढ़ते रहे या बस एस्ट्रोफिज़िक्स की बुक ही पढ़ते रहे, इसके साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि हम कोई एक ग्रेटेस्ट लीडर उनके biography से रिलेटेड वैसा कुछ बुक्स पढ़े तो ये हमारे लाइफ में बहुत काम आएगा। क्यों लीडरशिप क्वालिटी में ही सही, या तो अगर कुछ हम लोग आ, मतलब अपने लाइफ में फेस कर रहे हैं तो उनसे बहुत सी चीज़ें सीखने को मिल सकता है। ये आ, हम ये हमारा हिम्मत भी बढ़ाता है। तो आज ही वैसे आ, हम अपन और एक आ, मतलब ग्रेटेस्ट लीडर के बारे में <coughs> वो बात करेंगे, ठीक है। मैं उनके रिलेटेड एक बुक के बारे में बोलूँगी। तो he is non none other than doctor Bhimrao Ambedkar. आप सबने तो इनका नाम सुना ही होगा, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन लिखे लिखे हैं। The former minister of law and justice, he is also called as Baba Saheb Ambedkar. Okay, तो इनका जो बर्थडे था वो है fourteen April eighteen ninety one and coincidentally इनका बर्थडे मेरे बर्थडे डेट से मिलता है। And he died on six December nineteen fifty six. Okay, तो इनका जो मैं बुक है मेरे पास अभी वो बहुत छोटा सा और पतला सा है, जो मैंने शायद um, एक बुक फेयर में लिया था। तो मुझे नहीं पता कि आपको ये बुक मिलेगा कि नहीं, बट स्टिल मैंने सोचा कि इसके ऊपर वीडियो बनाना ज़रूरी है, आप बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। तो <coughs> इनके रिलेटेड मतलब जो भी बुक आप पा सकते हैं ऑनलाइन तो बहुत सारे अवेलेबल है, और ऑफलाइन भी अगर कोई बुक फेयर हो या कुछ तो अगर आप पा सकते हो तो प्लीज़ ज़रूर पढ़ना। ये जो इंसान है इनको बचपन से ही बहुत सारे अनटचेबिलिटी सिस्टम ये सब के लिए टॉर्चर वो टॉलरेट किए, ठीक है। तो मैं आपको दिखाती हूँ जो बुक मेरे पास है। This is Bhimrao Ambedkar, great man of India, written by Sadhana Kapoor. तो ये तो मैंने एक बुक फेयर से पाया था। इसमें ना बहुत सिंपल तरीका से दिया गया है सारा चीज़, आप देख सकते हैं एक छोटा बच्चा भी ये पढ़ सकता है, मतलब छोटे बच्चे in the sense class fifth के बच्चे हो या सिक्स्थ के, फोर्थ के बच्चे, उन वो लोग भी यहाँ से कुछ कुछ सीख सकते हैं। तो भीमराव अंबेडकर जो थे, he was an Indian jurist, economist, politician And also a social reformer. वो दलित um, वो दलित बुद्धिस्ट मूवमेंट वो दलित बुद्धिस्ट मूवमेंट्स को इंस्पायर किए थे, ठीक है। मतलब वो बहुत सारे अनटचेबिलिटी सिस्टम ये सब के अगेंस्ट नारा लगाए थे। इवन वो बहुत सारे बुक्स भी लिखे हैं। uh, उनके द्वारा लिखित books like annihilation of caste, who are the Shudras, the और पाकिस्तान और uh, पाकिस्तान और पार्टीशन पार्टीशन ऑफ इंडिया, ठीक है, थॉट्स ऑफ पाकिस्तान और बहुत सारे कैस्ट इन इंडिया, ऐसे टाइप के बहुत सारे बुक्स लिखे हैं। द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, तो फिलोसफी फिलोसॉफी ऑफ हिंदुइज्म, मतलब वो पहले ही बहुत स्ट्रगल करके बचपन में पढ़े हैं। वो जब भी स्कूल जाते थे तो उनके टीचर उनको क्लास में बैठने नहीं देते थे, तो वो विंडो के पास खड़े होकर पूरा क्लास सुनते थे और फिर उसके बाद वो जाके घर पे खुद पढ़ते थे। वो भी बहुत ये से मतलब बहुत ही मेहनत से। उनके टीचर खड़े होने नहीं देंगे, कोई उनको अपने पास नहीं बिठाएगा, ओनली जस्ट बिकॉज़ कि वो एक लोअर कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। ऐसा था ना पहले कि शूद्र जो कैस्ट होता है उसको बहुत मतलब लोएस्ट कम्युनिटी समझा समझा जाता था। और इवन आज के डेट में भी बहुत से लोग हैं जो कि ये सब अभी भी जहाँ चालू करते हैं, तो उनका भी कैस्ट वही था जिस वजह से उनको बहुत से फैसिलिटी नहीं मिला था। लेकिन at last at last at the end वो ही इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन लिखे। सो, <clears throat> उनके ऊपर बहुत सी मूवीज़ भी बनाया गया है। तो इतना अच्छा इंसान, ठीक है, मतलब इतना ग्रेट मैन, ये सब प्रॉब्लम्स रहकर भी वो आ, इतना इतना अच्छा काम किए हैं अपने लाइफ में, ठीक है, इतना ग्रेट पर्सन कहलाए जाते हैं, अभी तक पूरा इंडिया उनको याद रखा है। तो ये भी मतलब इनके बारे में कुछ तो नॉलेज होना ज़रूरी है और इनके बारे में पढ़ना भी ज़रूरी है। मतलब जो लोग भी इंटरेस्टेड हो इनके बारे में पढ़ोगे तो बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। ये जो बुक है जो साधन रिटर्न बाय साधना कपूर, ये बस भीमराव अंबेडकर ही नहीं बल्कि और भी बहुत सारे लीडर्स जो फ्रीडम फाइटर्स इन सब के बारे में लिखे हैं, जैसे कि भगत सिंह, महात्मा गांधी या तो जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर, स्वामी विवेकानंद, सुभाष चंद्र बोस, ऐसे मैं उनके ऊपर वीडियो अलग से बना लूँगी। सो गाइस, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी इसके ऊपर, वैसे भी उतना कुछ बोलने को है नहीं, बस आपको रिक्वेस्ट कर सकती हूँ कि आप प्लीज़ इनके जो biography बुक्स मिले या तो इनके द्वारा लिखित अगर और कोई दूसरा बुक मिले तो प्लीज़ इसको पढ़ना ज़रूर और लाइफ में एटलीस्ट कुछ एक्सपीरियंस तो मिलेगी ही ना। अगर आप कुछ अपने लाइफ में मतलब ऐसे बहुत से सिचुएशन आते हैं कि आप उसको ओवरकम नहीं कर पाते, तो ऐसे सब biography पढ़ने पर ही उसको फेस करने की हिम्मत मिलती है। सो, अगर आप चाहते हो कि मैं और भी कोई बुक के ऊपर वीडियो बनाऊँ तो प्लीज़ कमेंट कर देना उस बुक का नाम लिख के, हैशटैग द बुक, तो मैं उसके ऊपर वीडियो बना लूँगी। या तो और भी कोई टॉपिक जिस जो आप चाहते हो कि मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊँ तो उसको कमेंट कर देना, मैं उस टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बना लूँगी। सो <clears throat> आज के लिए बस इतना ही। आप हो सके तो मेरे सारे प्लेलिस्ट मतलब जितने भी बुक के ऊपर मैंने वीडियो बनाया है आप एक्सेस कर सकते हैं। आपको अगर अच्छा लगा ये video, if you enjoyed this video then please don't forget to like, share and subscribe this channel. और thank you so much for your quality time in investing by watching this video. Thank you.